दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा अपने मोबाइल में Dusra Google Account Login कैसे करते हैं। अगर आपने अपने मोबाइल में सिर्फ एक ही गूगल अकाउंट लॉगिन किया है, दूसरा आपको करना है, तो ये वीडियो आप पूरा एंड तक ज़रूर देखना। इसके लिए आपको अपने मोबाइल में जीमेल ऐप को ओपन करना है। इसके बाद ऊपर में आपको गूगल अकाउंट की प्रोफाइल दिखाई देगी, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपका पहला गूगल अकाउंट दिखाई देगा, आपको Dusra Google Account Login करना है तो यहाँ पर नीचे में आपको एक सेटिंग मिलेगी, ऐड अनदर अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको गूगल पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपका जो स्क्रीन लॉक है मोबाइल का वो आ जाएगा, आपको यहाँ पर उसे कंफर्म कर देना है। इसके बाद कुछ टाइम पेज लोड होगा और इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना Dusra Google Account इंटर कर देना है। गूगल अकाउंट इंटर करने के बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको गूगल अकाउंट का पासवर्ड इंटर कर देना है। अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो कैसे पासवर्ड पता करते हैं, इस पर मैंने पहले से वीडियो बना रखी है, ऊपर आई बटन में और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वो वीडियो मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैं पासवर्ड इंटर कर देता हूँ। पासवर्ड इंटर करने के बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर I agree पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे not now पर क्लिक करना है। इसके बाद कुछ टाइम पेज लोड होगा। अब यहाँ पर आपको अपने गूगल अकाउंट का पासवर्ड सेव भी कर लेना है पासवर्ड मैनेजर में, यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे हमारा Dusra Google Account Login हो गया है। दूसरे गूगल अकाउंट में स्विच होने के लिए आपको जीमेल ऐप को ओपन करना है, ऊपर गूगल अकाउंट की प्रोफाइल पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे मेरा Dusra Google Account Login हो गया है। इस पर मैं क्लिक करता हूं तो दूसरा गूगल अकाउंट यहां पर ओपन हो जाएगा। इस तरह से दोस्तों आप अपने मोबाइल में Dusra Google Account Login कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप अपने मोबाइल से गूगल अकाउंट को लॉग आउट करना चाहते हैं तो फिर आप ये वाला वीडियो जरूर देखना।